Hello students, welcome to Hello Biology. और हम पढ़ रहे हैं humanreproduction. लास्ट क्लास में हमने स्टार्ट किया था मेल ReproductiveSystem, जिसमें testes, male accessories duct, glands and external genitalia आते हैं। और लास्ट लेक्चर में हमने जाना था टेस्टीज के फंक्शन और उसके स्ट्रक्चर के बारे में। और अब स्टार्ट करते हैं मेल एसेसरीज डक्ट से। तो मेल एसेसरीज डक्ट के अंतर्गत रेटा टेस्टी, वासा डिफरेंशिया, एपिडिडाइमस और वास डिफरेंस आते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं, टेस्टीज में 250 कंपार्टमेंट होते हैं, जिसे टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहते हैं, और प्रत्येक टेस्टिकुलर लोब्यूल में कॉइल्ड शेप सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होते हैं, जहां पर एक्चुअली में स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है। ये ट्यूब्यूल्स आगे बढ़ते हुए ओपन होती हैं वासा इफ्रेंशिया में रेटा टेस्टिस के माध्यम से। वासा इफ्रेंशिया टेस्टिस से निकलकर एपिडिडाइमस में खुलता है। एपिडिडाइमस प्रत्येक टेस्टिस के पिछले सरफेस पर स्थित होते हैं। एपिडिडाइमस से वास डिफरेंस निकलता है, जो कि आगे बढ़ते हुए उदर यानी कि एब्डोमेन की ओर ऊपर जाता है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, और मूत्राशय अथवा यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर की ओर लूप बनाता है। तो ये है मेल एसेसरीज डक्ट, जो कि टेस्टिस से होते हुए ओपन होती है यूरिनरी ब्लैडर में। इनका मुख्य कार्य होता है स्पर्म्स को यूरिनरी ब्लैडर से बाहर यूरिनरी ब्लैडर तक लेके जाना और स्पर्म्स को स्टोर रखना। ठीक है, तो यहाँ तक हमने जाना मेल एसेसरीज डक्ट के बारे में। तो अब आगे बढ़ते हैं। मेल ReproductiveSystem में मुख्य रूप से तीन प्रकार की ग्लैंड्स आती हैं, जिनमें से आप ये देख रहे हैं यहाँ पर एक पेयर होता है सेमिनल वेसिकल का, जो कि यूरिनरी ब्लैडर में पाई जाती है, और इसका मुख्य काम होता है एक फ्लूइड की सिंथेसिस करना, जो स्पर्म को प्रोटेक्ट, जो स्पर्म्स को प्रोटेक्शन प्रदान करता है। इसके अलावा एक ग्लैंड होती है जिसे हम प्रोस्टेट कहते हैं, जो कि आप देख रहे हैं सेंटर में उपस्थित है, और एक होता है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, इसका एक पेयर होता है। तो बच्चों, यूरिनरी ब्लैडर में सेमिनल वेसिकल से एक डक्ट आती है, ठीक है, जो कि जुड़ी हुई होती है किससे? वास डिफरेंस से। एक डक्ट आती है और ये इजैकुलेटरी डक्ट के रूप में यूरेथ्रा में खुलता है। किसके रूप में? इजैकुलेटरी डक्ट के रूप में यूरेथ्रा में खुलता है। ये डक्ट टेस्टिस से प्राप्त स्पर्म्स को स्टोर और ट्रांसपोर्ट करती है और इन्हें यूरेथ्रा के थ्रू बाहर स्थानांतरित करती है। तो बच्चों, ये जो यूरेथ्रा है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं इस डायग्राम में, यूरेथ्रा एक्सटर्नल जेनिटेलिया जिसे हम पेनिस भी कहते हैं, इसके माध्यम से गुजरता हुआ एक छिद्र के रूप में बाहर खुलता है और उस छिद्र को हम कहते हैं यूरेथ्रल मेलिटस। अब बात करते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया की, तो यह दोनों टेस्टिस के मध्य में स्थित होती है। यह एक विशेष प्रकार के टिश्यू की बनी होती है और इसके एंड को ग्लैंस पेनिस कहते हैं। ग्लैंड पेनिस को एक स्पेशल टाइप की स्किन कवर करती है और इस स्किन को हम कहते हैं फोर स्किन। तो बच्चों, this is all about the male reproductiveSystem. मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।